तेज रफ्तार में ये खबरें, जहां गाजा में मानवीय सहायता की अनुमति मिल गई है। राफा क्रॉसिंग से गाजा के लोगों के लिए मदद का सामान लेकर ट्रकों की हो रही है एंट्री। गाजा को अब हर दिन मिलेगा 1,30,000 लीटर डीजल। मिस्र बॉर्डर से हर दिन पहुंचेगा ईंधन। रोज 4 टैंकर से गैस की सप्लाई भी होगी। सीजफायर के दौरान गाजा में ही रहेंगे सभी इजरायली सैनिक। अस्थायी पोस्ट पर मौजूद रहेंगे आईडीएफ के सैनिक। Israel को ईरान के विदेश मंत्री की धमकी, Israel को डील का पालन करना होगा, शर्तें माननी होंगी। आज से Israel-हमास के बीच 4 दिन का युद्ध विराम लागू। शाम 7:30 बजे तक छोड़े जाएंगे बंधक। युद्ध विराम की डील के मुताबिक आज Hamas छोड़ेगा Israel के 13 बंधक। एक बंधक के बदले Israel रिहा करेगा 3 फिलिस्तीनी कैदी। गाजा पर आज Israel की सेना ने ताबड़तोड़ बमबारी की है। हमले के बाद पूरा इलाका धुआं धुआं नजर आया। Hamas की सुरंगों पर Israel की भीषण बमबारी, सुरंगों को बॉम्ब से उड़ाया गया। शिफा हॉस्पिटल के पास भी सुरंगें तबाह की गई। अल-कस्साम ब्रिगेड के प्रवक्ता अबू उबैदा की धमकी, सीजफायर के बीच और जंग भड़केगी, कहा दुश्मन को सबक सिखाएंगे। सीजफायर को लेकर इजरायली सेना के प्रवक्ता हगारी का भी बयान आया सामने। Hamas के साथ समझौते के बीच हो सकते हैं बदलाव, Israel के लोगों को आतंकित कर सकता है Hamas. बंधकों पर इजरायली पीएम ऑफिस का बयान, रिहा होने वाले बंधकों के नाम मिले, बंधकों के परिवारों के संपर्क में भी हैं। जेनिन में इजरायली फोर्स ने कामेल अबू बकर का घर उड़ा दिया है। तेल अवीव में इजरायली पुलिस अधिकारी की हत्या की गई। वेस्ट बैंक के रामल्ला में सड़क पर उतरे लोग, गाजा में इजरायली हमलों का विरोध जताया। अबू अली मुस्तफा ब्रिगेड का इजरायली सैनिकों पर वार, आईडीएफ पर मोर्टार दागे, रॉकेट से अटैक किया। हमले में आईडीएफ को भारी नुकसान का दावा। जबालिया में नाहल ब्रिगेड की छापेमारी, रेड के दौरान मस्जिद और घर के अंदर सुरंग में हथियार बरामद करने का दावा। जबालिया में Hamas लड़ाकों की तलाश में इजरायली सेना की छापेमारी जारी है। बेड में हथियारों का जखीरा मिलने का दावा किया गया। मध्य गाजा की नुसीरत शिविर में आईडीएफ के हमले से भीषण आग लगी। इमारत में लगी आग के बाद की तस्वीरें आई सामने। हर तरफ अफरा तफरी, बिल्डिंग से लोगों को निकालने की कोशिशें की गई। लेबनान बॉर्डर पर हिजबुल्लाह का भीषण हमला, Israel की मटाट बारक की इमारत पर हमला बोला, हमले का वीडियो भी जारी किया। दक्षिणी Israel के नेगेव में आईडीएफ और Hamas के बीच भीषण फायरिंग हो रही है। हाईवे पर एक दूसरे पर गोलियां बरसाई गई। दक्षिणी गाजा पर इजरायली सेना का हमला, खान यूनिस पर ताबड़तोड़ बमबारी, धमाके से इमारतें तबाह, आसमान में धुएं का गुबार दिखा।
लेबनान पर इजरायली सेना की बारूदी बौछार, हिजबुल्लाह के ठिकानों पर दागे एक के बाद एक कई रॉकेट, ठिकाने तबाह किए। ईरान के विदेश मंत्री ने बेरूत में हिजबुल्लाह प्रमुख हसन नसरल्लाह से मुलाकात की है। दोनों के बीच गाजा और लेबनान के हालात पर चर्चा की गई। कतर में ईरान के विदेश मंत्री से Hamas चीफ हानिया ने की मुलाकात, Israel से चल रहे युद्ध को लेकर चर्चा। जर्मनी में Hamas नेताओं के घर पर छापेमारी, जर्मनी में करीब 450 Hamas सदस्य, सभी फिलिस्तीनी संगठनों की छानबीन के निर्देश। और इराक और सीरिया में अमेरिकी बेस पर फिर हमला, 24 घंटे में 4 बार अटैक, इस्लामिक रेसिस्टेंस फोर्स ने हमले को दिया अंजाम।